नमस्कार दोस्तों, PRATAP CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, सभी विद्यार्थी इस लाइव सेशन के अंदर जुड़ जाइए। तो अपना टॉपिक चल रहा था राजस्थान जिला दर्शन, और जिला दर्शन के अंदर आज हम बात करेंगे सीकर ज़िले की। तो सीकर ज़िले से जितने भी टॉप क्वेश्चन बनते हैं उनका आज हम डिस्कस करेंगे। तो जो भी विद्यार्थी इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास लगे बेल आइकन के घंटे को ज़रूर दबा लें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो वो आप तक पहुंच जाए। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट में ज़रूर बताना ये आपको वीडियो कैसा लगा। तो सभी विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न देखिए, सीकर ज़िले के साथ कितने ज़िले लगते हैं? तो सीकर ज़िले के साथ चार ज़िले लगते हैं। वो कौन कौन से लगते हैं? एक लगता है नागौर, एक लगता है चूरू, एक लगता है झुंझुनू और एक लगता है जयपुर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा जिला सीकर जिले के साथ लगता है? तो कौन सा जिला है? नागौर भी सीकर जिले के साथ लगता है। जयपुर जिले की बात करें तो ये भी लगता है। चूरू जिले की बात करें तो ये भी लगता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले के साथ किस राज्य की सीमा लगती है? सीकर जिले के साथ किस राज्य की सीमा लगती है? तो वो लगती है हरियाणा राज्य की। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो राजस्थान का कुल क्षेत्रफल है एक लाख बत्तीस हज़ार एक सौ चालीस वर्ग मील। यहाँ आंसर वर्ग मील के अंदर पूछा गया है, न कि वर्ग किलोमीटर के अंदर। अगर वर्ग किलोमीटर पूछा होता तो ये आंसर होता तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस, वो वर्ग किलोमीटर के अंदर है। तो हम जल्दबाजी के अंदर प्रश्न गलत कर देते हैं, तो इसका विशेष ध्यान रखें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले का क्षेत्रफल कितना है? तो सीकर जिले का क्षेत्रफल है सात हज़ार सात सौ बत्तीस वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले का क्षेत्रफल राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? सीकर जिले का क्षेत्रफल राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो वो है दो पॉइंट पच्चीस प्रतिशत। अगला प्रश्न देखिए, तिरसठवें गणतंत्र दिवस दिल्ली के राजपथ पर वायुसेना की परेड का नेतृत्व करने वाली पहली भारतीय महिला सीकर जिले की कौन थी? तो वो कौन थी? स्नेहा शेखावत। अगला प्रश्न देखिए, राज्य का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र किस जिले में खोला गया था? तो वो किस जिले में खोला गया था? सीकर जिले के अंदर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस जिले को शेखावाटी का हृदय स्थल कहा जाता है? किस जिले को शेखावाटी का हृदय स्थल कहा जाता है? तो सीकर जिले को शेखावाटी का हृदय स्थल कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, राज्य का एकमात्र एनसीसी ग्राम सीकर जिले का कौन सा है? तो वो कौन सा है? जगमालपुरा। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान का प्रथम हाईटेक जिला कौन सा है? तो राजस्थान का प्रथम हाईटेक जिला है सीकर। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले के किस स्थान को आधुनिक काल में धनपतियों का नगर कहा गया? सीकर जिले के किस स्थान को आधुनिक काल में धनपतियों का नगर कहा गया? तो ये कहा गया फतेहपुर को। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो सीकर जिला जयपुर संभाग के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न देखिए, जयपुर जिले के अंदर पांच जिले आते हैं। राजस्थान का एकमात्र कौन सा संभाग है जिसमें पांच जिले हैं? तो वो कौन सा संभाग है? जयपुर संभाग। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले का कौन सा स्थान भूतपूर्व उपराष्ट्रपति भैरों सिंह शेखावत की जन्मस्थली है? तो सीकर जिले का वह कौन सा स्थान है जो भूतपूर्व उपराष्ट्रपति रहे भैरों सिंह शेखावत की जन्मस्थली है? तो वो है खाचरियावास। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में। अगला प्रश्न देखिए, श्री सरस्वती पुस्तकालय जो अलभ एवं दुर्लभ साहित्य का अप्रितम खजाना है, यह सीकर जिले के किस स्थान पर स्थित है? तो यह किस स्थान पर स्थित है? फतेहपुर के अंदर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस महान व्यक्ति को प्रदेश का भागीरथ व बाबोसा के नाम से जाना जाता है? तो वह कौन महान व्यक्ति है जिन्हें प्रदेश का भागीरथ और बाबोसा के नाम से जाना जाता है? तो वो है भैरों सिंह शेखावत। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी सीकर जिले में स्थित है? तो बात करें हम रघुनाथगढ़, ये भी सीकर जिले के अंदर है। मालखेत पहाड़ी की बात करें, ये भी सीकर जिले में है। अगर कमलनाथ की बात करें, ये भी सीकर जिले में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सी झील सीकर जिले में स्थित है? तो कौन सी झील है? प्रीतमपुरी झील, ये भी सीकर जिले के अंदर है। रेवासा झील की बात करें, ये भी सीकर जिले में है। कछोर झील की बात करें, ये भी सीकर जिले में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिला निम्न में से किस जलवायु प्रदेश में स्थित है? तो सीकर जिला अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश के अंदर स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस जिले की आकृति प्याले नुमा है? किस जिले की आकृति प्याले नुमा है? तो सीकर जिले की आकृति प्याले नुमा है। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले का शुभंकर कौन सा जीव है? सीकर जिले का शुभंकर कौन सा जीव है? तो ये है शाहीन। शाहीन सीकर जिले का शुभंकर है। अगला प्रश्न देखिए, गुलाबी क्रांति का संबंध किस विषय से है? बागवानी, मछली, झींगा मछली, आलू उत्पादन। तो गुलाबी क्रांति का संबंध है झींगा मछली से। ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा इसका। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले का बन्नों की ढाणी स्थान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? सीकर जिले का बन्नों की ढाणी स्थान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये है तांबा के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले के किस स्थान से प्राप्त होने वाला पायराइट खनिज उर्वरक उद्योग के अलावा अम्ल उद्योगों में भी काम में आता है? तो वह कौन सा खनिज है? तो सलादीपुर। सलादीपुर से प्राप्त होने वाला पायराइट खनिज उर्वरक उद्योग के अलावा अम्ल उद्योगों में काम में लिया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, Department of tourism ministry of India के अनुसार सीकर जिला किस पर्यटन सर्किट के अंतर्गत आता है? तो किस सर्किट के अंतर्गत आता है? तो शेखावाटी सर्किट के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस जिले में शेखावाटी महोत्सव मनाया जाता है? तो निम्न में से किस जिले के अंदर शेखावाटी महोत्सव मनाया जाता है? तो सीकर जिले के अंदर शेखावाटी महोत्सव मनाया जाता है। निम्न में से भेड़ की कौन सी नस्ल सीकर जिले के अंदर पाई जाती है? तो भेड़ की कौन सी नस्ल सीकर जिले में पाई जाती है? तो चोकला भेड़ की नस्ल सीकर जिले के अंदर पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, बलिया, मुर्किया, छेलकड़ी, लौंग नामक आभूषण निम्न में से कहाँ पर पहने जाने वाले आभूषण हैं? तो ये सभी आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? तो ये पहने जाते हैं कान के अंदर। तो सभी ये कान के आभूषण हैं। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थानी भाषा में झुंपा शब्द से क्या अभिप्राय है? राजस्थानी भाषा में झुंपा शब्द से क्या अभिप्राय है? तो ये होते हैं मरुस्थल में कच्चे जो गोलाकार घर बने होते हैं उन्हें झुंपा कहा जाता है या झोपड़ा भी बोल सकते हैं इसको। अगला प्रश्न देखिए, सीकर जिले के की जिला वाहन पंजीयन संख्या कितनी है? सीकर जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या कितनी है? तो आर जे तेईस, आर जे तेईस सीकर जिले की जिला वाहन पंजीयन संख्या है। अगला प्रश्न देखिए, वार्तिक चित्रकारी का शाब्दिक अर्थ होता है। वार्तिक चित्रकारी का शाब्दिक अर्थ होता है तो ये होता है मोम लेखन। मोम के ऊपर जो लेखन कला की जाती है उसे वार्तिक चित्रकारी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस जिले में बंधेज का कार्य किया जाता है? निम्न में से किस जिले में बंधेज का कार्य किया जाता है? तो वो किया जाता है सीकर जिले के अंदर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा नृत्य शेखावाटी प्रदेश का है? निम्न में से कौन सा नृत्य शेखावाटी प्रदेश का है? तो कौन सा नृत्य शेखावाटी प्रदेश का है? जिंदाद नृत्य की बात करें ये भी शेखावाटी का है। सेंगड़ा नृत्य की बात करें ये भी शेखावाटी प्रदेश का है। चंग नृत्य की बात करें ये भी शेखावाटी प्रदेश का है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, लोक देवता झुंझार जी का जन्म सीकर जिले के किस स्थान पर हुआ था? तो ये हुआ था इमलोहा। इमलोहा नामक स्थान पर लोक देवता झुंझार जी का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से जीर्ण माता को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो जीर्ण माता को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो ये चौहानों की कुल देवी भी जीर्ण माता को कहा जाता है, शेखावाटी क्षेत्र की लोक देवी भी जीर्ण माता को कहा जाता है और मधुमक्खियों की देवी भी जीर्ण माता को कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस माता के मंदिर पर ढाई प्याले शराब चढ़ती है? तो किस माता के मंदिर पर ढाई प्याले शराब चढ़ती है? तो वो चढ़ती है जीर्ण माता के मंदिर में। अगला प्रश्न देखिए, देवी देवताओं में किसका लोकगीत सबसे लंबा है? देवी देवताओं में किसका लोकगीत सबसे लंबा है? तो ये है जीर्ण माता का गीत सबसे लंबा है। अगला प्रश्न देखिए, देवताओं में किस लोक देवता का लोकगीत सबसे लंबा है? देवताओं में किस लोक देवता का सबसे लंबा लोकगीत है? तो वो है रामदेव जी का। अगला प्रश्न देखिए, रसिक संप्रदाय का संबंध किस जिले से है? तो रसिक संप्रदाय का संबंध सीकर जिले से है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा दुर्ग शेखावाटी का सबसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक दुर्ग माना जाता है? तो निम्न में से कौन सा दुर्ग शेखावाटी का सबसे ऐतिहासिक दुर्ग माना जाता है? तो वो माना जाता है फतेहपुर दुर्ग।
अगला प्रश्न देखिए, फतेहपुर दुर्ग किस जिले के अंदर है? तो फतेहपुर जिले, फतेहपुर दुर्ग सीकर जिले के अंदर है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा मंदिर सीकर जिले में स्थित है? हर्षनाथ का मंदिर ये भी सीकर जिले में है। जीण माता मंदिर की बात करें ये भी सीकर जिले में है। श्री खाटू श्याम जी मंदिर की बात करें ये भी सीकर जिले में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर भारत की एकमात्र सूर्यपीठ मंदिर सीकर जिले के किस स्थान पर स्थित है? तो ये स्थित है श्री माधोपुर के अंदर। अगला प्रश्न देखिए, ओमल सोमल मंदिर किस जिले में स्थित है? ओमल सोमल मंदिर किस जिले के अंदर है? तो ये सीकर जिले के अंदर स्थित है। तो सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और जो इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगला प्रश्न देखिए, सीकर के श्री खाटू श्याम जी मंदिर की नींव किस शासक के द्वारा रखी गई थी? तो किस शासक के द्वारा रखी गई थी? तो अभय सिंह के द्वारा सीकर के श्री खाटू श्याम जी मंदिर की नींव रखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सी हवेली सीकर जिले में स्थित है? कौन सी हवेली सीकर जिले के अंदर स्थित है? तो पंसारी की हवेली की बात करें ये भी सीकर जिले में है। खेमका सेठों की हवेली की बात करें ये भी सीकर जिले में है। केडिया व राठी की हवेली भी सीकर जिले में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, गोयनका सेठों की हवेली सीकर जिले के किस स्थान पर स्थित है? तो किस स्थान पर है? रामगढ़ के अंदर स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, रामगोपाल पोदार की छतरी कहाँ स्थित है, जो संभवतः शेखावाटी की सबसे बड़ी छतरी है? तो वो कहाँ स्थित है? वो स्थित है सीकर जिले के अंदर। अगला प्रश्न देखिए, वीडियो के साथ साथ में लाइक करते रहिए। सीकर जिले को किसने बसाया था? तो सीकर जिले को किसने बसाया था? तो राव दौलत सिंह ने सीकर जिले को बसाया था। अगला प्रश्न देखिए, गणेश्वर सभ्यता का संबंध किस जिले से है? तो गणेश्वर सभ्यता का संबंध सीकर जिले से है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सी सभ्यता कहाँ कहाँ नहीं है, यहाँ पे कांतली है। निम्न में से कौन सी सभ्यता कांतली नदी के किनारे स्थित है? तो कौन सी सभ्यता कांतली नदी के किनारे स्थित है?
गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न देखिए और आज का लास्ट प्रश्न, निम्न में से किस व्यक्ति का संबंध सीकर जिले से है? तो किस व्यक्ति का संबंध सीकर जिले से है? तो जमुनालाल बजाज का संबंध सीकर जिले से है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करना और शेयर करना, और जो विद्यार्थी इस चैनल पर नए हैं तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और साथ ही बेल आइकन के घंटे को दबाना भी नहीं भूलें। तो दोस्तों जय हिंद, जय भारत।